हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार Platform Of Study पे। फ्रेंड, जैसे कि आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में, आज हम पढ़ेंगे जीके ज्ञान का पार्ट नंबर पंद्रह। इसमें अगेन हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिटेल डिस्कशन करेंगे, जो कि आपके आगामी आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और इन क्वेश्चनों को वीडियो के दौरान ही याद कर लीजिएगा और इनके नोट्स बना लीजिएगा, क्योंकि कितने बार ऐसा होता है पीडीएफ जनरेट नहीं हो पाती है तो पीडीएफ मैं नहीं दे पाता हूँ आपको। तो तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरुआत करते हैं। उससे पहले जो लोग मेरे चैनल फर्स्ट टाइम आए हैं, मेरे चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि आपको उस वीडियो नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहे। दूसरा, मेरा टेलीग्राम चैनल याद से ज्वाइन करना, जिसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना, क्योंकि जो वीडियो की पीडीएफ होती हैं, इंपॉर्टेंट नोटिस होते हैं, जीके जीएस के क्वेश्चंस होते हैं, वन लाइनर, वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे ही प्रोवाइड कराता हूँ। ठीक है ना, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए ज्वाइन करना। तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरुआत करते हैं। और कल मैंने छत्तीसगढ़ जीके की वीडियो डाल दी थी, जिन्होंने नहीं देखी जाके देख लीजिएगा। और जो लोग पहली बार आए हैं चैनल पे, नए नए सब्सक्राइबर हैं, तो मेरे और वीडियो भी आप देख लीजिएगा, सारी जो प्रीवियस वीडियो जीके की, मैथ की, रीजनिंग की, तो आपके काम ही आएंगी। ठीक है ना, तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले मैंने एक आपको होमवर्क क्वेश्चन दिया था जब लास्ट टाइम मैंने आपको जीके पढ़ाया था पार्ट नंबर चौदह, तो उसको पहले हम डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्रेंड, मैंने आपको होमवर्क क्वेश्चन दिया था कि भारत के संविधान के अनुच्छेद सत्तर के अंतर्गत राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कौन राष्ट्रपति होगा। तो इसका राइट आंसर सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया है, बहुत अच्छी बात है, हर स्टूडेंट इसका राइट आंसर दिया है। और इसका राइट आंसर है वह है भारत के मुख्य न्यायाधीश, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। और वर्तमान जब नए जब चीफ क्या बोलते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, उनका नाम है एन वी रमन्ना। ये भी आपको याद रखना है, अरविंद बोबड़े लगा के मत आ जाना। तो chief justice of N V Ramana है जो नए अपॉइंटमेंट इनका हुआ है। ठीक है ना, तो चलिए अब आज के हम क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। उससे पहले एक मैसेज देना चाहूँगा मैं आप लोगों को, एक सेकंड का मैसेज है, ज़्यादा बड़ा मैसेज नहीं है। मैसेज ये है कि भैया आपको पता है इसमें कोरोना का प्रकोप जो है दूसरी लहर पे आ गई है और ये बहुत खतरनाक लहर है। इसमें क्या हो रहा है, कितने बार इंसान के सिम्टम्स नहीं नजर आ रहे हैं, लेकिन उसके अंदर कोरोना है। तो ऐसे भी केसेस देखे जा रहे हैं इस समय कि आपको सिम्टम्स नहीं दिखेंगे आपके अंदर कि आपके अंदर सिम्टम्स हैं, जैसे खांसी आना, कफ होना, सांस में तकलीफ होना, लेकिन उसके बाद लोगों के अंदर कोरोना पॉजिटिव आ जा रहा है। तो ये भैया आप लोग सेफ्टी से रहिएगा और जहाँ तक वो लॉकडाउन का पालन करें अच्छे से, अपने घर में ही रहें, घर में रह के पढ़ाई लिखाई करें। आपके लिए अच्छा टाइम है, ये गोल्डन टाइम है, आप पढ़ाई पढ़िए ना। जो स्टूडेंट है उनके लिए तो और अच्छा टाइम है, पेपर अभी नहीं हो रहा एक दो महीना। हमारे घर में भाई बहन है, छोटे भाई बहन है, मम्मी पापा हैं, दादा दादी हैं, बुजुर्ग लोग हैं, कहीं उनको हो गया तो एक की वजह से सबको भुगतना पड़ सकता है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। और अगर जाना ही है तो प्रॉपर सेफ्टी के साथ जाइएगा, मास्क जरूर लगाइए, बिल्कुल हीरोगिर्दी मत दिखाइए, मास्क लगाइए और सैनिटाइजर जरूर रखिए। बीस तीस रुपये वाली सैनिटाइजर की बोतल रख लीजिए, छोटी जेब में रखा कीजिए हमेशा, और सैनिटाइजर जरूर लेके जाइए, प्रॉपर हैंड वॉश कीजिए अपने, ठीक है। और लगे कोई आसपास कोई बीमार इंसान है तो उससे बिल्कुल दूरी बना के रखना, जिसमें अगर आसपास कोई बीमार इंसान दिख रहा है ना आपको, कि उससे तो बिल्कुल सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखो।
और ज़रूरत पड़ने पे ही घर से बाहर निकलना, उससे पहले घर से बाहर मत निकलना प्लीज़। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि आपके साथ आपकी पूरी फैमिली की जान जुड़ी हुई है। इस बात का दिमाग में हमेशा रखना है इस बात को, ठीक है ना। तो सेफ्टी रखिए और अपने घर में ही रहिए, घर में रहिए, घर का खाइए, घर में रहिए, आराम से पढ़िए रहिए, पढ़िए। अच्छे टाइम है आप लोगों के लिए, यूट्यूब है, पढ़िए, ठीक है। तो चलिए फिर आज की वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड पहला क्वेश्चन है, महाभारत का फारसी में अनुवाद किसने किया था? Who translated the Mahabharata into Persian. तो friend very very important question है और जितने क्वेश्चन है सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, तो इन क्वेश्चनों के नोट्स बनाते ही चलिएगा साथ साथ में, ठीक है ना। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, बदायूनी। बदायूनी ने ही महाभारत का फारसी में अनुवाद किया था और ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर के रक्त संचरण की खोज किसने की? Who discovered the blood circulation of human body? Very very important question. और इसकी खोज हाल ही में की गई है, तीन चालीस साल पहले से खोज करी गई थी, इसके लिए इनको नोबेल प्राइज भी दिया गया था। और इनका जो नाम है बहुत फेमस नाम है इनका, विलियम हार्वे, ठीक है ना। इन्होंने ही ब्लड सर्कुलेशन की खोज की थी, जो हमारे बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन होता है उसकी खोज इन्होंने ही की थी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, एजरा कप का संबंध किस खेल से है? Ezra Cup is related to which game? Very very important question friends. Ezra Cup काफी पूछा जाता है एग्जाम्स के अंदर, क्योंकि ये थोड़ा ऐसे गेम से बिलोंग करता है जिस गेम के अंदर नॉलेज आप लोग बहुत कम होती है। कप इसका संबंध है आपका पोलो से, ऑप्शन नंबर सी। अब पोलो में प्रत्येक टीम में चार प्लेयर होते हैं, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, क्रायोजेनिक्स का मतलब क्या है? What does cryogenics means? Study of very high temperature, study of very low temperature, study of bacteria या fossil study. Very very important question again. तो जो क्रायोजेनिक्स है फ्रेंड्स, आप न्यूज में सुनते भी होंगे, और इसका ज़्यादातर प्रयोग रॉकेट प्रोपल्शन में किया जाता है इसका प्रयोग, ठीक है ना। और इसका जो आंसर है वो option number B, study of very low temperature, यानी बहुत निम्न तापमान का अध्ययन, इसको हम क्रायोजेनिक्स बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, बंगाल के बंटवारे का आदेश किसने दिया था? Who ordered the partition of Bengal? Very very important question. और ये क्वेश्चन मैंने बहुत बार बताया भी है कि बंगाल का विभाजन कब हुआ था, तो ये मैंने कितना पढ़ा है आपको, उन्नीस सौ पाँच में बंगाल का विभाजन हुआ था, जिसके बाद स्वदेशी आंदोलन भी शुरू हो गया था कि स्वदेशी अपनाओ विदेशी भगाओ, ठीक है ना। और इसका जो ऑर्डर किया था वो किया था लॉर्ड कर्जन ने, ये जानते हैं उनका नाम Lord Curzon, option number A. उसके बाद क्या हुआ था, बाद में इसको वापस भी लिया गया था, जब जब दिल्ली दरबार लगा था, जब किंग जॉर्ज पंचम आए थे, जब दिल्ली हाँ जब कलकत्ता से राजधानी दिल्ली स्थानांतरित की गई थी, उसी समय इसका जो पार्टीशन था उसको भी वापस ले लिया गया था, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शहर विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हुआ करता था? Which city used to be the capital of the Vijayanagar empire? Vijayanagar empire मैंने हमेशा बताया बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो लास्ट टाइम जब मैंने आपको पढ़ाया तो बताया था विजयनगर साम्राज्य की स्थापना करी थी वो हरिहर और बुक्का ने करी थी, लेकिन इसकी जो राजधानी हुआ करती थी वो हम्पी हुआ करती थी, हम्पी नदी किनारे थी। और वर्तमान में अगर देखेंगे तो वर्तमान ही कर्नाटका स्टेट के अंदर ये पाया जाता है, ठीक है ना, हम्पी का जो एरिया है।
और फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक भी क्या कीजिए, लाइक करने में बड़े कंजूसी कर रहे हैं आप लोग, और रेस्पॉन्स भी अच्छा नहीं मिल रहा है मेरे को, जिस वजह से मैंने क्वेश्चन आज ग्रुप डी के लिए डिमांड आ रही है और एस एस सी जी डी वाले बहुत बच्चे मुझसे कह रहे हैं सर जी डी का आप कोर्स चालू कर दीजिए। अगर आप लोग रेस्पॉन्स नहीं देंगे, आप लोग इतनी मैं मेहनत क्यों करूँ, जब मैं आप लोग इतनी मेहनत कर रहा हूँ, आप लोग रेस्पॉन्स मुझे अच्छा दे नहीं रहे, तो मैं क्यों आप लोगों के लिए मेहनत करूँ भैया, मैं तो उनके लिए मेहनत करूँगा ना जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, जिनको रियल में जॉब चाहिए। अगर आप लोग कहीं और से पढ़ने मिला कहीं और जाकर पढ़ लीजिए, मैं मना नहीं करता हूँ कि आप कहीं और जाकर मत पढ़िए, मेरे चैनल पर रहने की जरूरत भी नहीं है। अगर आपको चीज़ अच्छी मिल रही है तो वहाँ जाके पढ़ो। <coughs> मैं अपने चैनल पर सॉरी मैं अपने चैनल पर सब चीज़ बंद कर दूंगा, एन एम डी सी बंद कर दूंगा। मैं देख रहा हूँ कुछ दिन तक, और अगर नहीं अच्छा रिस्पॉन्स मिला तो ये एन एम डी सी बंद होगा, अब इसके बाद चलेगा अब रेलवे ग्रुप डी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है <coughs> सॉरी, दाब की एस आई इकाई है, the S I unit of pressure is, very very important question. तो एस आई यूनिट्स वगैरह आपको सब याद होनी चाहिए, साइंस का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, और यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं, और ये एक नंबर के क्वेश्चन होते हैं, अच्छे क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो इनका राइट आंसर है वो है आपका पास्कल, ऑप्शन नंबर सी। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, पी बराबर एफ अपॉन ए, यानी प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को ही हम दाब कहते हैं, ठीक है ना। एफ माने हो गया फोर्स, ए माने हो गया एरिया। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान का अनुच्छेद जो राज्यपाल से संबंधित है, <clears throat> article of the constitution of India which is related to the governor. तो राज्यपाल जानते हैं, राज्य हर राज्य का एक राज्यपाल होता है जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, और इनके बारे में जो संविधान में जिक्र किया गया है वो अनुच्छेद नंबर एक सौ तिरपन से एक सौ बासठ में किया गया। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, और फ्रेंड्स यहाँ पे एक मंदिर जरा रामायण चल रहा है, तो अगर आप लोग को आवाज़ आ रही होगी तो अच्छी बात है, सुन लेंगे तो अच्छी बात है। तो रामायण चल रहा है इसलिए थोड़ा डिस्टर्बेंस आ सकता है आपको, ठीक है ना, तो एडजस्ट करके चलिएगा। तो फ्रेंड अगला क्वेश्चन है, दस कुमार चरित्र किसने लिखित थी, who wrote दस कुमार चरित्रा। तो ये एंशिएंट बुक्स है, बहुत इंपॉर्टेंट बुक्स है, इससे क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, मैंने देखा एग्जाम्स के अंदर। तो ये जो दस कुमार चरित्र पुस्तक है ये लिखी गई थी दंडी के द्वारा। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर टी। लेकिन इसका Silent Valley National Park is located in, तो आप जानते होंगे साइलेंट वैली है जो कि केरल राज्य में पड़ती है, जाहिर सी बात है केरल डिस्ट्रिक्ट केरल राज्य में ही होगा, लेकिन देखो स्टेट ना देके डिस्ट्रिक्ट सारे दे दिए हैं, तो ये होता है थोड़ा क्वेश्चन को डीप बनाना। अब इस क्वेश्चन का आंसर वही दे पाएगा जिसने डीपली पढ़ा होगा, ठीक है ना। तो साइलेंट वैली नेशनल पार्क है केरल के अंदर, लेकिन कौन सा जिला है वो है पलक्कड़ डिस्ट्रिक्ट। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का छिंदवाड़ा जिला इनमें से किस मेले के लिए प्रसिद्ध है? Chhindwara district of Madhya Pradesh is famous for which of these fairs. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में आ सकता है। छत्तीसगढ़ के एग्जाम है तो वहाँ भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का मिलता जुलता ही हर चीज़ है, इसलिए वहाँ से क्वेश्चन ऐसे बन जाते हैं। तो आपको पता ही होगा कुंभ मेला भी लगता है छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश में, हाँ मध्य प्रदेश कुंभ मेला लगता है, लेकिन कहाँ लगता है वो उज्जैन में लगता है। तो ये छिंदवाड़ा जिला पूरा तो कुंभ मेला तो होगा नहीं, कार्तिक मेला भी नहीं, कदम मेला नहीं, जिसका राइट आंसर है वो है गोटमार मेला। अभी गोटमार मेला क्या होता है इसके बारे में जरा मुझे आप मुझे बताइएगा, इसके बारे में मुझे नॉलेज नहीं है, तो अगर इसको पता होगा तो मुझे बताइएगा कि किस टाइप का मेला होता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, गंगटोक की राजधानी है, Gangtok is the capital of. तो फ्रेंड जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट होते हैं वहाँ की जो कैपिटल होती हैं वो पूछ ली जाती है एग्जाम्स के अंदर, क्योंकि उनमें बड़ी कन्फ्यूजन होती है लोगों को, इसलिए वो एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो ये गंगटोक है ये किसकी राजधानी है? ये सिक्किम की राजधानी है। राइट आंसर होगा हमारा option number A, Sikkim. Tripura की पूछेगा तो त्रिपुरा की बताई रखी मैंने अगरतला। मेघालय क्या है? मेघालय की है शिलोंग। और नागालैंड क्या है? वो है कोहिमा। ये आपको ये भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, चुम्बी घाटी कहाँ स्थित है? Where is Chumbi valley located? Very very important question, काफी एग्जाम में आया हुआ सवाल है। चुम्बी घाटी बहुत पूछा जाता है ये भी। तो फ्रेंड जो चुम्बी घाटी है ये जिसकी राजधानी मैंने अभी आपको बताई ये वहीं पे स्थित है। इसका राइट आंसर है सिक्किम, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, धातु का वह गुण जिसके कारण उन्हें पीट कर and converted into a sheet. तो आप देखते होंगे कितने बार आप मार्केट में जाते हुए देखते होंगे धातु को पीट पीट के सीट बनाते हैं, फिर बक्से उक्से बनाए जाते हैं। तो वो किस वजह से ऐसा होता है? धातु की प्रॉपर्टी कौन सी है जिसको हम पीट कर सीट में हम बना पा रहे हैं? क्वेश्चन यही कह रहा है। तो उसको हम बोलते हैं क्या? उसको हम बोलते हैं आघात वर्धनीय, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली के किस शासक ने तुगलकाबाद शहर बसाया था? Which ruler of Delhi settled the city of Tughlakabad? Very very important question. और ये तुगलकाबाद जिसने बसाया था ना, जिस वंश के लोग थे उस वंश से सबसे ज़्यादा लंबे समय तक दिल्ली पर राज भी किया था तुगलक वंश के लोगों ने, ठीक है ना, काफ़ी टाइम तक राज किया था। और तुगलकाबाद एक किला भी है वहाँ पे दिल्ली में, शायद आप लोग बहुत घूमे भी होंगे वहाँ पे। तो ये तुगलकाबाद शहर है, इसको बसाया था गयासुद्दीन तुगलक ने, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी के लोगों की मुहर में किस भगवान की प्रतिकृति का मुद्रण मिला था? The replica of which god was found in the seal of the people of Indus Valley? Very very important question friend. तो सिंधु घाटी से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हमेशा पूछे जाते हैं। तो वहाँ की जो मोहरें होती थी, मोहर होती थी, उनमें किस पशु की आकृति थी वो इस क्वेश्चन ने पूछा है, या किसकी आकृति हुआ करती थी। तो सर राइट आंसर है किस भगवान की पूछा है ना, तो भगवान में आपका होता है पशुपति। आप सबको पता ही होगा, मैंने पढ़ा भी रखा है कि सिंधु घाटी के लोग पशुपति की पूजा करते थे, ठीक है ना। और किस जानवर की उसमें फोटो मिली, उसमें गाय की फोटो नहीं मिली थी उस मोहर में, बाकी सबकी थी, गेंडे की थी, टाइगर की थी, हाथी की थी और की थी, लेकिन गाय की उसमें मोहर में फोटो नहीं मिलती है, ठीक है ना। तो ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, वंदे मातरम पहली बार कब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में गाया गया था? When was Vande Mataram first sung at the session of the Indian National Congress? तो वंदे मातरम जानते हैं, इसका लेखक कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी, जिसको आनंद मठ से लिया गया है, ठीक है ना। और इसको सबसे पहले गाया गया था वो कांग्रेस का अधिवेशन था, कलकत्ता में हुआ था। कब हुआ था? एटीन।
इनमें से किसने भारत में पारसियों का मशहूर पर्व नवरोज की शुरुआत की? Who among these started the famous Navroz festival of Zoroastrians in India? बहुत बार एग्जाम में आया हुआ सवाल है फ्रेंड, इसको स्टार मार्क बना के रख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। कितना क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि नवरोज किससे संबंधित है, तो नवरोज का संबंध पारसियों के संबंधित है, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। और दूसरा इसकी शुरुआत करी थी वो करी थी बलबन ने, ऑप्शन नंबर ए बलबन। और इसने ही रक्त और लौह की नीति भी अपनाई थी इसने, बहुत खतरनाक शासक माना जाता था ये गुलाम वंश में, समझ लीजिए, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, और सिजदा और पैबोस की भी प्रथा इसने शुरू की थी, ये भी आपको याद रखना है, सिजदा और पैबोस। इडुक्की बांध किस नदी पर स्थित है? On which river is the Idukki dam located? Krishna, Periyar, Mahanadi, Kaveri. तो फ्रेंड जो इडुक्की डैम है, एक इडुक्की ने ये एक यहाँ पे इस नदी के बाद नेशनल पार्क भी है, वहीं पे डैम बनाया गया है। एक पेरियार नेशनल पार्क भी है जो केरल राज्य में स्थित है, ठीक है ना। तो ये इडुक्की बांध जो है ये पेरियार रिवर पे ही है। कहाँ पर है? पेरियार रिवर पर है, जो कि केरल राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे उन्नीस सौ बयालीस के भारत छोड़ो आंदोलन की वीरांगना कहा जाता है? Which of the following is called the Virangana of Quit India Movement of nineteen forty two? Very very important question. Options हैं सुचेता कृपलानी, एनी बेसेंट, अरुणा आसफ अली या सरोजिनी नायडू। तो फ्रेंड जो वीरांगना के नाम जाने जाते हैं उन्नीस सौ बयालीस में जब भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था, वो जानी जाती है Aruna Asaf Ali. Very very important question, इसको भी आप याद रखिएगा, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स अब ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, आज हम ट्वेंटी क्वेश्चन ही कराएंगे आपको, बाकी आपका ये होमवर्क क्वेश्चन है, इसका जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। ये क्वेश्चन मैं आपको पढ़ा भी रखा है कि महात्मा गांधी हमेशा के लिए दक्षिण अफ्रीका छोड़कर भारत कब आ गए थे? When did Mahatma Gandhi leave South Africa forever and return to India? उन्नीस सौ बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। तो ये आपका इसका ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, इसका जवाब देंगे कमेंट बॉक्स में, ठीक है ना। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा और अपने घर पे ही रहिएगा, सेफ रहिएगा, ठीक है ना। Have a nice day, मिलते हैं आपसे कल नेक्स्ट पार्ट में, पार्ट नंबर सोलह में।